Hello friends, मैं Aman jaiswal और आपका स्वागत है मेरे YouTube channel A R P education point में। तो पिछले तीन लेक्चर में जो Energy conservation का था वो हमने उसमें पहला चैप्टर पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग समाप्त कर दिया था। आज ये हमारा दूसरा चैप्टर जो है EC and EC Act 2001, मतलब energy conservation and energy conservation act 2001, आज यह स्टार्ट होने वाला है। तो अगर आप मेरे पहले चैप्टर का video नहीं देखे हैं तो जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से आप video देख लीजिए, उसके बाद आप चैप्टर दो दूसरा देख सकते हैं। तो चैप्टर दो देखने से पहले हमें सिलेबस जान लेना चाहिए। तो ये देख सकते हैं हमारा कुछ दूसरे चैप्टर का सिलेबस है। तो पहला है हमारा Energy management, तो आज इसी को हम जानने वाले हैं। तो चलिए इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो पहले देख सकते हैं कि हमारा Energy management ये है। तो ये Energy management होता क्या है पहले ये हमें जानना होगा। तो Energy management जानने के लिए पहले हमें जानना होगा कि प्रबंधन या मैनेजमेंट होता क्या है। तो मैनेजमेंट क्या होता है, हमारा एक व्यवस्था होता है जिसमें क्या करते हैं हम, हमारा जो भी कार्य है वो अत्यधिक हो, उसके लिए हमारा जो भी खर्च हो, चाहे ऊर्जा हो, पैसा हो, कुछ भी हो, वो हमारा कम खर्च हो और अच्छे प्रभावी ढंग से हो जाए। तो यही हमारा क्या होता है, मैनेजमेंट। तो जो व्यवस्था बनाई जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, मैनेजमेंट, प्रबंधन। तो ऐसे ही ऊर्जा के लिए जो भी हमारी मैनेजमेंट व्यवस्था बनाई जाती है उसको हम बोलते हैं Energy management. यहाँ देख सकते हैं हमने लिखा है कि ऊर्जा प्रबंधन का अर्थ कि ऊर्जा प्रबंधन का अर्थ अधिकतम फायदे के लिए ऊर्जा का प्रभावी ढंग से उपयोग करना है। तो कहने का मतलब है कि ऊर्जा प्रबंधन मतलब Energy management का जो हमारा शाब्दिक अर्थ होता है उसका मतलब क्या, अधिकतम फायदा, मतलब हमारा कार्य जो अधिक से अधिक हो जाए और जो भी उसके लिए हमारा ऊर्जा लगे वो उसका प्रभावी ढंग से उपयोग करे, फालतू चीज़ों में वो खर्च ना हो। तो ऐसे इस चीज़ के लिए जो भी व्यवस्थाएं बनाई जाती हैं, मैनेजमेंट बनाया जाता है, उसे हम ऊर्जा प्रबंधन करते हैं। जैसे कि पहले देख सकते थे हम, पहले के दिनों में क्या करते थे, टंगस्टन बल्ब का यूज करते थे, लेकिन आज के जो दिनों में हम देख रहे हैं क्या, उसके जगह हम एलईडी लाइट का प्रयोग कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारा प्रकाश तो उतना ही मिल रहा है, उससे अच्छा भी मिल रहा है और हमारा एनर्जी क्या हो रहा है, कम खर्च हो रहा है। तो हमारा विद्युत बचत होगा, तो हमारा क्या होगा, जो भी कार्य हो इकोनॉमिकल होगा। तो इसलिए ऐसा प्रबंधन बनाया गया कि आप टंगस्टन बल्ब का यूज न करें, एलईडी लाइट का यूज करें, तो आपकी ऊर्जा की बचत होगी। तो ये, ये हमारा एग्जाम्पल हुआ ऊर्जा प्रबंधन का। आगे देख सकते हैं कि ऊर्जा प्रबंधन के अंतर्गत कार्यनीति, निर्देशन, प्रदाय, नियंत्रण, खपत की जानकारी आदि आवश्यक बातें आती हैं। अब देखिए एनर्जी का जब मैनेजमेंट करना है तो हमें क्या होगा, एक संस्था का निर्माण करना होगा और उस संस्था का निर्माण करेंगे तो हम ठीक है, फिर उसके लिए एक हमें क्या होगा, मुखिया का जरूरत होगा। तो उस मुखिया को हम बोलते हैं प्रबंधक।
तो उससे कुछ कार्य होंगे। अब वो ऐसे कोई आदमी नहीं बन जाएगा, उसको एनर्जी के बारे में काफ़ी जानकारी होगी, कैसे बचत करते हैं, तो वो क्या करेगा, वही आदमी बनेगा। और वह क्या करेगा, विभिन्न नियमें लागू करेगा कि आप ऊर्जा का कम से कम उपयोग करें, कैसे आप ऊर्जा का सरलतम उपयोग कर सकते हैं, कैसे आप कम पैसे में अत्यधिक कार्य कर सकते हैं। तो ये सभी जो भी ऊर्जा से संबंधित हमारी बातें होगी वो हमारा ऊर्जा प्रबंधक जो है वो क्या इसके बारे में बताएगा। आगे देख सकते हैं कि ऊर्जा प्रबंध प्रबंधन का लक्ष्य क्या है। तो देखिए ऊर्जा प्रबंधन का लक्ष्य है हमारा कि ऊर्जा की बर्बादी न्यूनतम करना है। जैसे हम कोई भी कार्य करें, जैसे मशीन कोई भी कार्य कर रही है, तो अब हम ऊर्जा क्यों उसको दे रहे हैं, क्योंकि हमारा कार्य पूरा हो। अगर यदि मशीन में फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा है, मशीन थोड़ी ख़राब है, तो क्या होगा, उसमें रगड़ होगी तो हीट जनरेट होगा, तो वो ऊर्जा हमारा हीट के रूप में खर्च होगा, तो हमारा क्या होगा, ऊर्जा की बर्बादी होगा। तो ऐसी बर्बादी नहीं करना है, तो इसीलिए एनर्जी का मैनेजमेंट बनाया गया है कि हमारी ऊर्जा की बर्बादी न्यूनतम हो। और क्या कि जब भी हम ऊर्जा का कोई उपयोग करें तो उस ऊर्जा का ऐसा नहीं कि हम उपयोग करें तो हमारा पर्यावरण काफ़ी प्रदूषित हो और दूसरों को दिक्कत हो, तो ऐसा भी किसी को नहीं करना है। तो ये हमारा ऊर्जा प्रबंधन का लक्ष्य है। और क्या है, परिवर्तन को न्यूनतम करना। कहने का मतलब कि जैसे हमारे पास विद्युत ऊर्जा है, अब उसको हमें क्या करना है कि जैसे पंखा चलाना है तो क्या करें, ऐसा नहीं है कि उसको हम एक रूप से दूसरे रूप में चेंज करें फिर उसको हम पंखा चलाने के लिए इस्तेमाल करें, ऐसा नहीं। मतलब ऊर्जा का एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण नहीं करते हुए हम क्या करें, अपने कार्य को आसानी से कर सकें। तो ऐसे हमारे कुछ प्रबंधन बनाए गए हैं जो कि Energy management में आती हैं। और क्या, ऊर्जा की आवश्यकता को कम करना, मतलब कि हमें ऐसा नहीं है कि फालतू लोगों को खर्च करना पड़े, हमें ऐसे एक नियम बना देते हैं कि उसमें लोग ऊर्जा का कम से कम उपयोग करें और उनका कार्य जो हो, काम हो, वो पूरा आसानी से हो जाए। अब देखिए यहाँ लिखा है कि ऊर्जा प्रबंधन करने के लिए एक ऊर्जा प्रबंधक की नियुक्ति की जाती है। तो भाई Energy management जब हमारी एक संस्था बन गई तो अब उसमें एक हमें जिम्मेदार आदमी चाहिए जो उसके बारे में काफ़ी जानता हो, नॉलेज हो, तो उसको हम ऊर्जा प्रबंधक बनाते हैं। तो उसकी जब नियुक्ति की जाती है तो उससे कुछ जिम्मेदारियां होती हैं। जैसे कोई भी व्यक्ति होती है तो चाहे वो घर चलाता हो या देश चलाता हो, राज्य चलाता हो, तो उनकी एक जिम्मेदारी होती है। तो वैसे ही जो हमारे Energy management एक प्रकार से बना है, संस्था है, तो उसमें हमारा प्रबंधक है, तो उसकी भी कुछ क्या होती हैं, जिम्मेदारियां होती हैं। तो उसकी क्या जिम्मेदारियां हैं हम एक एक करके पॉइंट वाइज जान लेते हैं।
तो पहला है कि ऊर्जा के प्रबंधन एवं ऊर्जा लागत के लिए वार्षिक क्रियाशील योजनाएँ बनाना। कहने का मतलब है कि जो Energy management है तो उसके की ऊर्जा की लागत, ऐसा नहीं है कि लोगों को आप बिजली दे रहे हैं चाहे किसी भी प्रकार की ऊर्जा दे रहे हैं तो उसकी लागत अत्यधिक हो, ऐसा आपको नहीं करना है। एक लिमिट है कि आप इससे अधिक नहीं दे सकते हैं। ऊर्जा के उपयोग के आप बारे में बताएंगे कि लोगों को सचेत करिए, योजनाएं बनाइए कि एनर्जी का हम कम उपयोग कैसे करें और अपने कार्य को पूरा करें और एनर्जी का जो हमारा दुरुपयोग ना हो, बर्बादी ना हो। तो ये सब के लिए क्या होती हैं, एक साल भर की मतलब वार्षिक योजनाएं बनाई जाती हैं। तो ये योजना जो बनाता है उस किसका कार्य है, ऊर्जा प्रबंधक का ये हमारा कार्य है कि इनको योजनाएं बनाना होता है। अब देख सकते हैं दूसरा कि ऊर्जा संरक्षण की इकाइयों को स्थापित करना। अब देखिए Energy management जब हमारा एक संस्था है तो पूरे देश में होगा। अब हमारा देश तो छोटा है नहीं, बहुत बड़ा है, तो क्या होता है इसको विभिन्न शाखाओं में बांट दिया जाता है। छोटे-छोटे राज्य को एक एक शाखा दे दिया जाता है कि आप इसको संभालिए, वो अपने से छोटे जिलों में दे देते हैं। तो उसमें भी हमारे क्या होते हैं, बहुत सारे जो हमारे शिक्षित लोग हैं उनको नियुक्त किया जाता है कि आप भी इसमें जुड़िए। तो क्या होता है कि इस प्रकार से जो भी हमारी एक संस्था है तो उसको पूरे देश में फैलाने के लिए, उनकी बातों को पूरे देश में फैलाने के लिए क्या होती है, छोटी-छोटी इकाइयाँ स्थापित की जाती हैं। अगला हमारा है ऊर्जा मूल्य को कम करने के लिए योजना बनाना, लागू करना। अब देखिए ऊर्जा मूल्य को कम करना, ऊर्जा मूल्य को हम कैसे कम कर सकते हैं कि उसके लिए हम एक अलग तरीके से टेक्निक अपनाएं कि हम कम पैसे में कैसे ऊर्जा का उत्पादन कर सकते हैं। तो हम नई नई जब टेक्निक खोजेंगे, जैसे पहले क्या होता था कि लोग बिजली जैसे सरकार से आती तो उसको पैसा देते, अब लोग क्या कर रहे हैं कि सोलर पैनल का यूज कर ले रहे हैं। तो सोलर पैनल धूप जिससे हमारी जो भी एनर्जी जनरेट हो रही है वो क्या फ्री है, तो उसके लिए हमारा क्या हुआ, ऊर्जा का मूल्य कम हुआ। क्योंकि जैसे हम एक बार अगर सोलर प्लेट लगा देते हैं तो उसका एक बार पैसा लगेगा, बार बार पैसा नहीं लगेगा, तो हमें ऊर्जा क्या कम मूल्य में मिल रही है। तो ऐसे बहुत सारे हमारे तरीके हैं, बहुत सारे टेक्निक हैं कि हम ऊर्जा को मूल्य को कम कर कम पैसे में ले सकते हैं और उस उस ऊर्जा का हम उपयोग भी कर सकते हैं। तो इन इन्हीं सब के लिए क्या हो, एक नियम बनाना, योजना बनाना और उसे पूरे देश में पूरे हर जगह लागू करना। फिर आगे देख सकते हैं कि चौथा हमारा उपकरणों की क्षमता की जांच करना। कहने का मतलब कि जहाँ भी हमारा एनर्जी यूज हो रहा है तो वहाँ बहुत सारे क्या होंगे, उपकरण होंगे, तो उनकी दक्षता, उनकी कैपेसिटी, उनकी में कुछ खराबी तो नहीं है, इन सब की जांच करवाना। बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ हैं तो वहाँ अगर हम सरकारी फैक्ट्रियाँ हैं तो वहाँ अगर फालतू जो भी हमारा एनर्जी वेस्ट हो रहा है तो अगर उपकरण की जाँच नहीं करेंगे तो एनर्जी वेस्ट होगा, एनर्जी ज़्यादा यूज होगा, तो धीरे धीरे क्या होगी, इसकी जब खपत ज़्यादा होगी तो हमारा ऊर्जा का मूल्य बढ़ने लगेगा और लोगों को दिक्कत परेशानियाँ होने लगी। इसलिए हम क्या करेंगे कि उपकरणों की दक्षता और जो है उसकी जांच करवाते रहेंगे।
फिर क्या है अगला कि किसी संस्था के कर्मचारियों को जागरूक करना, मतलब जो भी इससे लोग जुड़े हैं या जो भी हमारी जनता है जो ऊर्जा का उपयोग करती है, उनको बताना कि एनर्जी का हम कैसे बचत कर सकते हैं, कैसे इसको आसानी से पा सकते हैं कम पैसे में, इसका एक अच्छे तरीके से कैसे यूज करना, इन सभी बारे में क्या होना, कर्मचारियों को जो भी संस्था में कार्यरत हैं या जो लोग हैं उनको क्या करें, जागरूक करना। फिर अगला है कर्मचारियों को प्रशिक्षित करना। अब जो भी Energy management हमारी संस्था बन गई तो उसमें क्या होंगे, ढेर सारे कर्मचारी होंगे, तो उन कर्मचारियों को कि कैसे एनर्जी का मैनेजमेंट करना है, कैसे लोगों को जागरूक करना है, कैसे लोगों तक ये बातें पहुंचाना है, ये सभी बातें आपको कैसे बताना है, तो इन उन कर्मचारियों को जब हम प्रशिक्षित करेंगे तभी तो वो हर जगह जाके बताएंगे। तो इस प्रकार से हमारा कर्मचारियों को प्रशिक्षित करना हो गया। फिर अगला, बाजार में ऊर्जा प्रबंधन की जानकारी देना। जो भी हमारी मार्केट है, गांव है, शहर है, हर जगह हर जगह इन बातों को फैलाना कि भाई एनर्जी जो मैनेजमेंट है वो नेसेसरी है सभी के लिए। तो जैसे कि देख सकते हैं हम ये क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये बातें सभी लोग तक पहुँचे, हर लोग पढ़ें, इसको जाने। था अब आज हमने ये पढ़ लिया तो हम जान जाएंगे कि क्यों Energy management ज़रूरी है। तो ये सब जानने आए तो ये सब क्या है कि बाज़ार में ऊर्जा प्रबंधन की जानकारी ही तो है, सभी को ये जानकारी तो मिल रही है, तो ये हमारी जानकारी हो गई। तो इस प्रकार से Energy management हमारा जो जितना टॉपिक था हमने ख़त्म कर लिया। इसके आगे हमारा हेडिंग आता है कि principle work require and requirement of energy management, मतलब ऊर्जा प्रबंधन के सिद्धांत क्या हैं, उनके कार्य क्या हैं, उनकी नेसेसिटी आवश्यकता क्या है, ये हम जानेंगे। तो पहला हम जानेंगे कि इसके इसके हमारे सिद्धांत क्या हैं। तो देखिए ऊर्जा प्रबंधन का जो हमारा मेन जो मोटिव है कि अधिकतम, लिखा है कि अधिकतम ऊर्जा क्षमता तक उपयोग करना। कहने का मतलब कि जैसे हमने अगर हमारे पास सौ जूल ऊर्जा है और हमें कोई कार्य को करना है, तो ऐसा नहीं कि हम अस्सी जूल ऊर्जा की हम हम क्या करेंगे, अधिक से अधिक ऊर्जा के अधिक से अधिक भाग, भा, जो भी हमारा भाग है उसको क्या कार्य में कार्य में ख़त्म करेंगे। ऐसा नहीं है कि जैसे हमें कोई भी, जैसे हमारे पास नब्बे किलो जूल है, हमें क्या करना है, पंखा चलाना है, तो हम पंखा तो चलाएं। अब ऐसा नहीं कि उसमें बहुत सारी खराबियां हैं जिससे हीट जनरेट हुई तो हमारा क्या ऊर्जा का दुरुपयोग हो रहा है, मतलब लॉस हो रहा है, तो तो हम ऐसा नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक व्यवस्था बनाए हैं। तो यही हमारा सिद्धांत क्या है कि ऊर्जा की क्षमता का अधिकतम उपयोग, मतलब सौ किलो अगर हम जूल ऊर्जा लिए हैं तो कम से कम नब्बे जूल जो हमारी ऊर्जा है वो क्या हो, मतलब पंखे को चलाने में ही यूज हो। तो ये हमारा क्या हो गया, सिद्धांत हो गया। फिर अगला, ऊर्जा का न्यूनतम मूल्य पर उपयोग करना। और क्या कि जो भी हम ऊर्जा लें, चाहे सरकार से लें चाहे स्वयं उत्पन्न करें, वो क्या हो, उसकी लागत न्यूनतम हो। जैसे पहले हम क्या करते थे कि हम सरकार के द्वारा विद्युत ऊर्जा पर ही डिपेंड रहते थे, लेकिन अब क्या कर रहे हैं, हम घरों में सोलर प्लेट लगवा ले रहे हैं और ऊर्जा को हम क्या करें, न्यूनतम मूल्य पर प्राप्त कर रहे हैं। तो यही हमारा क्या है, Energy management का क्या है, Principle है। अगला हमारा है ऊर्जा प्रबंधन का कार्य। तो इसका कार्य क्या है, क्यों बनाया गया? तो इसका कार्य है कि लोगों को सचेत करना, इसके बारे में बताना कि भाई Energy management क्यों ज़रूरी है, इसके लाभ क्या है, आप कैसे अप, कैसे आप ऊर्जा का कम उपयोग करके अपना पूरा कार्य कर सकते हैं, कैसे आप कम पैसे में ऊर्जा ले सकते हैं, इसकी खपत कम कर कर सकते हैं, इसका उपयोग आपको कहाँ करना चाहिए कहाँ नहीं करना चाहिए, ये सब जो हमारी बातें हैं क्या है, ऊर्जा प्रबंधन में है। तो ऊर्जा प्रबंधन का यही हमारा कार्य है। अगला हमारा ऊर्जा प्रबंधन की आवश्यकता, क्यों पड़ी आवश्यकता? तो ऊर्जा प्रबंधन की आवश्यकता इसलिए पड़ी कि कि बहुत लोगों को पता ही नहीं होता है कि कौन सी ऊर्जा कहाँ यूज होगी, और उस ऊर्जा का लोग क्या करते हैं, कन्वर्जन कर देते हैं और फिर उसका यूज करते हैं। तो लोगों को बताना कि किस प्रकार की ऊर्जा कहाँ से यूज होगी, कैसी ऊर्जा से हम अपनी अपने घरों में आसानी, जैसे विंड एनर्जी, अब जैसे पवन चक्की चलती हैं तो उन पवन चक्की से हम क्या कर सकते हैं, विद्युत ऊर्जा का उत्पादन कर सकते हैं। तो इन सभी के बारे में कि कई प्रकार की ऊर्जाएँ हैं, उन ऊर्जा को हम क्या करते हैं, अपने मन चाहे विद्युत ऊर्जा में क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इन सभी जो भी जो भी प्रकार की ऊर्जाएँ हैं उनके बारे में बताना कि आप ऐसे कि आप नहीं, आप परमाणु ऊर्जा से, परमाणु ऊर्जा का जो स्रोत है उससे उत्पन्न मत करिए, आप सोलर पे डिपेंड होइए क्योंकि इससे प्रदूषण कम होगा। तो ये विभिन्न प्रकार के तरीके हैं जिससे सरकार को भी लाभ है, हमारे पर्यावरण को लाभ है और बहुत सारी बातें हैं। तो इसीलिए हमारी क्या हुई, ऊर्जा प्रबंधन की आवश्यकता पड़ी। और क्या है कि ऊर्जा प्रबंधन की आवश्यकता इसलिए भी पड़ी क्योंकि तकनीकी तथा मशीनों की जानकारी। अगर देखिए हमें विभिन्न प्रकार की टेक्नोलॉजी की नहीं पता होती, जैसे आज हमें सोलर प्लेट की या सोलर एनर्जी के बारे में बहुत पहले नहीं जानकारी थी। लोग क्या होते हैं, मिट्टी के तेल पर, पेट्रोल डीजल यही सब कोयला पर निर्भर थे। तो लेकिन अब क्या हो गई, विभिन्न टेक्नोलॉजी आ गई। हम जल ऊर्जा, जल से कैसे आप ऊर्जा को उत्पन्न करते हैं, ये टेक्नोलॉजी आई। तो हमारा क्या हुआ, जो भी हमारे ऊर्जा उत्पन्न हुई वो क्या हुई, कम पैसे में हुई, आसानी से हुई, बिना प्रदूषण की हुई। तो ये सभी जो बातें हमारे क्या है, इसकी इसीलिए आवश्यकता Energy management की पड़ी। और क्या है, ऊर्जा क्षेत्र की प्रक्रिया अध्ययन अध्ययन एवं पहचान करना, मतलब कहाँ हम कितना एनर्जी का उत्पन्न कर सकते हैं। जैसे हमें अब जैसे हमारे पास इस क्षेत्र में कोयला नहीं है तो हम क्या करेंगे, लेकिन यहाँ पर क्या हम जानते हैं कि बहुत कड़ाके की धूप है, तो वहाँ हम क्या करेंगे, बड़े बड़े सोलर प्लांट को बैठा देंगे और वहाँ जो भी एनर्जी की पूर्ति होगी हम उसी से कर लेंगे। आजकल हम देख भी रहे हैं कि जैसे जो भी हमारी फालतू ज़मीन है सरकारी, क्या करे सरकार, वहाँ पर बहुत सारे सोलर प्लांट बैठ बैठा दे रहे हैं। जो हमारे रेलवे स्टेशन है वहाँ पर अब तेल की खपत को कम करके सोलर पर डिपेंड हो रहे हैं। तो ये सब बहुत सारी जानकारी हैं, बातें हैं, जिसके वजह से हमारी Energy management की आवश्यकता पड़ी। तो फ्रेंड, कैसा लगा video? अगर अच्छा लगा तो Like और शेयर करना ना भूलें। और यदि हमारा आप चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल कर दीजिए। Thank you for watching.